मासूम साब चेहरा आखों में विश्वास लिए 15 साल का एक छातर बड़े ही प्रोफेशनल अंदाज में कलेक्ट्रेट में प्रवेश करता है वैसे उसके अंदाज और हाव भाव को देखका लगा कि वो अपने किसी खास काम को लेकर उपायुक से मिलने आया होगा लेकिन उस नन्य बालक ने मीडिया से मुखावी होकर जैसे ही अपनी वेदना बताई हर कोई हैरान हो गया आए दिखाते हैं आपको कि ये नन्य बालक लागडाउन के बाद चिलचिरादी धूप में जमसितपूर कलेक्ट्रेट क्यों आया है इस बच्चे का नम सुर्य परताप सिंग राथोड है वैसे तो कद गाठी इसका बहद ही मासूम सा है लेकिन राजनिती गलियारे में ये पंद्रे वर्स्ती बालक काफिक कम दिरों में अपनी उपस्तिती दर्ज कराने में सफर रहा है जमसेतपूर पूर्वी की बिधायक सर्यूराय का अनन्य भक्त सुर्य परताप सिंग राथोड हाली में संपन हुए जहरकन बिधायन चुनाओं के दोरान चर्शा में आया है जहां चुनाओं के दोरान ये बालक जमसेतपूर पूर्वी की लिए सर्यूराय के परचार टेम का इसा रहा था भले ही आज की तारीक में बिधायक इस बालक के बालक को नजर अंदाज कर रहे हूं लेकिन इसके अंदर के जुनूर को आप भी देखकर हरान हो जाएंगे जमसितपूर पूरी बिधायक सड्यूराय के पास गया लेकिन बिधायक ने भाव न दिया फिर यह पहुँच गया कलेक्ट्रेट और लगा दी उपायुक्त के हां उन मजदूरों को सकुसल बिहार भीजवाने की भले उपायुक्त इस मासून के अरजी को नदर अंदाज कर दें लेकिन ये नन्ह बालक ने ठान लिया है कि जब कोई साथ न दे तो अकेला चलो आपको बता दें कि पिछले महिने के 13 तारिक से बिहार के भागरफुर के परवासी मजदूरों को अपने गाउं जाने की गुचत में दर दर की ठोकरे खा रहे हैं लेकिन हर बार उन मजदूरों को निरासा ही हात लगी है प्रसासन की ओर से इन मजदूरों को तेल का ख़च वहन करने को कहा गया है जिसके बाद मजदूरों ने वापस गाउं जाने का नामी लेना छोड़ दिया जहां सोची पिछले दू महिने से जिन मजदूरों के हाथ काम नहीं लगा है जो मजदूर दाने दाने को मोदाज हैं उनसे प्रसासन पैसो की मांग कर रहा है यही काराड़ की प्रवासी मजदूरों के नाम पर जहां बड़े बड़े नेता और सुर्माओं ने चुपिसाद रखी है वहीं दूसरे और इस नने बालक ने जिले के उपायूत तक प्रवासी मजदूरों को वतन वापसी का पैगाम लिये पहुचा है बात करने आया कि इन मजदूरों पर अत्याचार नहीं होना चाहिए तनी कड़ी दूप में वो कड़ी मेहनद करके अपना रोजी रोटी का काम करते हैं बाहर से आकर के सहर में काम करते हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए मजदूरबर्ग को ज्यादा इतना रूलाना नहीं चाहिए और यहीं हम लोग बिजी साइज मांग करने यहां पर पहुचे हैं वहां का जुक्सलाई नगरपाली का बोलता है कि लोगों को कि आप हम असासन बस की सुवीधा मुआया करवा देगी और मजदूरबर्ग जो है आप तेल का खर्चा दे तो यह कितना ही गलत आज मैं उसी को देखते हूं मैं डिसी साब को लेटर लिखा और मैं आज आया हूं को ग्यापन देने कि हमें लगता है डिसी साब भी इस पर आश्वासन देंगे और ना विधायक मेरी पून नहीं उठा रहे हैं कुछ कारण वर्ष नहीं उठा पा रहे हैं तो इस पर हम आज आया हैं डिसी साब से गोहार लगाने त्री रविस्तंकर शुकला जी सार्म उज कि अजये हैं अद।